दूस्तों दूद में अधिक मात्रा में प्रोटीन और वसा मौझूद रहता है और जब दूद को गर्म किया जाता है तो ये दोनों अलग हो जाते हैं और हलके होने के काराण ये दूद की सता पर इकट्टे हो जाते हैं और दूद से उठने वाली वास्त को बाहर नहीं जाने देते और जब यह वास्त बाहर जाने का प्रयाज करती हैं तो बुलबुलो के रुप में जहाक बनाती है और दूद उफन कर बाहर आ जाता है यही कारण है कि गर्म करने पर दूद उफनता है जबकि पानी में से ये वस और प्रोटीन नहीं होते इसलिए पानी उफंता नहीं है सिर्फ उबलता है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और हर दिन कुछ नया सचने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद